इस gst news में हम लोग डिस्कस करेंगे कि आप GST Portal पर gst की रिटर्न को फाइल करने की जो frequency दी गई है उसे किस प्रकार चेंज कर सकते हैं, यानी कि मंथली से क्वार्टरली या फिर क्वार्टरली से monthly return filing option. Taxheal dot com के यूट्यूब चैनल पर मैं CA SATBIR SINGH आपका स्वागत करता हूं। यदि आप नॉर्मल टैक्स पेयर हैं और आपने क्वार्टरली रिटर्न फाइलिंग की ऑप्शन को सिलेक्ट किया है लेकिन क्वार्टरली GSTR 1 को फाइल नहीं किया है, तो उस केस में आप GST Portal पर जाके अपनी रिटर्न को फाइल करने की frequency को चेंज कर सकते हैं। इसके लिए GST Portal पर एडिट ऑप्शन को इनेबल कर दिया गया है। इसके लिए सबसे पहले आपको GST Portal पर लॉगिन कर लेना है। उसके बाद आपको सर्विस टैब में जाना है और रिटर्न में जाना है, रिटर्न डैशबोर्ड पे क्लिक करना है, जिससे कि आपके सामने डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा। यहाँ पे नीचे फाइल रिटर्न का बटन दिया गया है, आपको इसे क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ से फाइनेंशियल ईयर सेलेक्ट कर लेना है और यहाँ से आपको जो क्वार्टरली रिटर्न यदि आप फाइल कर रहे हैं तो आप क्वार्टरली पीरियड सेलेक्ट कर सकते हैं। यदि मंथली कर रहे हैं तो मंथली, जैसे कि अप्रैल मई एंड जून का क्वार्टर है तो आपको जून सेलेक्ट करना है, या जनवरी फरवरी मार्च का है तो आपको मार्च सेलेक्ट करना है। उसके बाद आपको सर्च बटन पर क्लिक करना है। उसके बाद आप नीचे जाएंगे तो यहाँ पे एडिट फैसिलिटी दी गई है, यहाँ पे आपको क्लिक करना है और अपनी जो रिटर्न प्रेफरेंस है उसे एडिट करना है कि आप मंथली रिटर्न फाइल करना चाहते हैं या फिर क्वार्टरली। यहाँ पे आपको ध्यान रखना है कि यदि आपने फाइनेंशियल ईयर के लिए किसी भी एक GSTR 1 को सबमिट कर दिया है तो उस केस में आप इस ऑप्शन को एक्सरसाइज नहीं कर पाएंगे, यानी कि जो रिटर्न frequency है उसे चेंज नहीं कर पाएंगे। इस प्रकार का पॉपअप मैसेज आपकी स्क्रीन पे डिस्प्ले हो जाएगा। यदि आप gst के बारे में और अधिक जानकारी चाहते हैं तो आप हमारे यूट्यूब चैनल की प्लेलिस्ट को रेफर कर सकते हैं। यहाँ पे आप Topic wise GST और इनकम टैक्स की वीडियोस को रेफर कर सकते हैं।
आज की gst की न्यूज़ आपकी आपको कैसी लगी इसके बारे में हमें बताएं। लाइक करें और शेयर करें। जितना अधिक आप लाइक करते हैं और शेयर करते हैं उतनी ही अधिक हमें प्रेरणा मिलती है कि हम और भी अधिक अच्छी gst की न्यूज़ आप तक पहुंचा पाएँ।